अपहरण की कोशिश, पैर पर कार चढ़ा फरार बल्लभगढ़ में बीच सड़क छात्रा को पीटा, एक घंटे बाद भी नहीं पहुंची पुलिस एनबीटी न्यूज, बल्लभगढ़ थी। वह HDFC बैंक के सामने पहुंची, तभी मोबाइल पर एक कॉल आई। कॉल तिगांव में बुधवार दोपहर कॉलेज से घर जा करने वाले ने कहा कि मैं नवादा गांव का रही छात्रा को कार सवार युवक ने अगवा हूं, मुझसे बात करो। छात्रा ने कहा कि वह करने का प्रयास किया, विरोध करने पर उसे नहीं जानती। आरोप है तभी आरोपी ने आरोपी छात्रा को अगवा नहीं कर सका तो उसे जातिसूचक गालियां देनी शुरू कर दी। ए मारपीट की और पीड़िता के पैर पर कार और कॉल काट दिया। इसके बाद युवक चढ़ा दी। आरोप है कि कॉल करने के एक पीछा करता हुआ आया और उसे कार में घंटे बाद तक पुलिस मौके पर नहीं पहुंची। खींचने की कोशिश की, विरोध करने पर आरोपी नवादा गांव का बताया जा रहा है। छात्रा को पीटा, लोग इकट्ठा होने लगे तो वह वारदात के स्थान पर सीसीटीवी कैमरे नहीं फरार हो गया। होने से स्मार्ट सिटी के दावों पर सवाल उठ गुस्साई छात्राओं ने की रोड जाम रहे हैं। पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी की करने की तैयारी। छात्रा और उसकी बहन व सहेली युवक से बचने के लिए गली में ए तलाश शुरू कर दी है। फोन पर बात करने से इनकार किया, मुड़ गई। तभी युवक आगे कार लेकर आया तो धमकाया। तिगांव थाने में दर्ज मामले और छात्रा के साथ मारपीट करने लगा। गुड़गांव में ओवरटेकन कर पाया तो युवती को कार के बाहर खींचकर पीटा। प्रस गुड़गांव कार को ओवरटेक न कर पाना एक युवक को इतना नागवार गुजरा कि उसने कार सवार युवती को एमडीआई फ्लाईओवर के पास गाड़ी से बाहर खींचकर गाली गलौज करते हुए कई थप्पड़ जड़ दिए। भीड़ देखकर आरोपी कार सवार फरार हो गया। घायल युवती को अस्पताल में ले जाया गया। पीड़िता बैंकर्मी युवती का आरोप है कि युवक ने उसे घर में घुसकर जान से मारने की भी धमकी दी। सेक्टर माइनस अड़तालीस एरिया की एक सोसाइटी में रहती है। बुधवार सुबह वह कार से ड्यूटी जा रही थी। करीब 10 बजे वह एमडीआई फ्लाईओवर के पास पहुंची तो एक ग्लैंज कार के चालक ने साइड से कट मारकर निकलने का प्रयास, गाली गलौज व जान से मारने की 11 अज्ञात आरोपी पर मारपीट। सेक्टर माइनस अठारह थाने में बुधवार रात कार सवार धमकी देने की धाराओं में केस दर्ज कर मामले में कार्रवाई की जा रही है। आरोपी को जल्द ही अरेस्ट कर लिया जाएगा। हरेश कुमार एसएचओ किया, लेकिन वह फिर पीछे हो गया। इसके बाद वो ओवरटेक कराया और युवती की कार से उतर कर आया और गालियां देने लगा। इतना ही नहीं, गाड़ी की खिड़की खोलकर युवती को कार से बाहर खींच लिया के आगे अपनी कार लगा दी। युवती ने कार रोकी तो आरोपी कार सीसीटीवी फुटेज में नजर आई। आरोपी की कार छात्रा ने बताया कि वह तिगांव स्थित हुए फरार हो गया, जिसके बाद युवती ने जिस जगह आरोपी की कार सीसीटीवी में दिख रही है वह घटना आरोपी का मोबाइल नंबर दिया, फिर भी गिरफ्तारी नहीं से 20 कदम दूर है। आरोपी ने अपहरण के प्रयास के बाद कार को वापस मोड़ा और दोबारा जाकर छात्रा के साथ मारपीट की। पुलिस अब तक आरोपी को तलाशने में विफल है। आरोपी के मोबाइल से उसका पता मालूम नहीं किया जा सका है। के अनुसार मंझावली गांव में रहने वाली छात्रा के शेर मचाने पर युवक धमकी देते सरकारी कॉलेज में मां फाइनल ईयर की सूचना दुर्गा शक्ति ऐप पर कॉल करके दी। छात्रा है। बुधवार दोपहर ढाई बजे कॉलेज। आरोप है कि करीब एक घंटे बाद भी पुलिस से अपनी बहन और सहेली के साथ वह मौके पर नहीं पहुंची। सभी छात्रा तिगांव पकड़ने के लिए मंझावली मोड़ पर जा रही रोड जाम करने की तैयारी करने लगी।